तो फ्रेंट आज की वीडियो पर हम बनाने वाले एक वाटर पंप और फ्रेंट्स इसमें मैंने कुछ नए डिजाइन दिये नए लुक दिया है और इसमें हम सेवन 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 वाले हैं ठीक है तो वीडियो को रिलास तक देखना तब ही समझ में आएगा वहना आप कमेंट क स्ट्राइप कर लीजे और बेल आए को दबा दीजे तो भाईयो मेरे पास यहां पर दो सेवन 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 डिसी मोटर्स पड़िए और इन दोनों के वीडियो मैंने आल्रेडी बना रखा है एक साथ जार आरपीम की और एक तेरा जार आरपीम की तो दोनों में क्या डिफ् आपको 90 डिगरी पर मोरना होता था इसका यूज किया जाता है अब फ्रेंड जो इस एल्बो को लेना और से मिडल पॉइंट में यापर एक मार्किंग करनी जहां पर हम होल कर देंगे तो यहां पर मार्किंग कर देता हूं और इसमें होल करेंगे तो जिंदगी में हमें प्ले रहा हूं नीचे से नीचे का मतल्ल मैंने टेबल के नीचे से निकला गलत मसंचा करो ठीक है तो यहां पर देख सकतो हूं यह दोनों प्लेंग की साइज है एक की है यहां पर 16 cm और 7 cm ठीक है तो बड़ा वाला जो वाल के नीचे के साइड में लागेगा और चोटा वा जीजी होता है उसके अंदर स्पूक लगी होती है वो ले सकते हैं वो भी मोटी होती है तो वो भी यहां पर अच्छे से वर्क करेंगी ठीक है और इसकी साइज है फ्रेंट से थोड़ी बड़ी होनी चाहिए यहां पर जैसे मैने वीडिव में दिखा रहा हूं आपको ठीके इस टैप से यह पर लेना यह ताकि यह उंदर की रूप में काम कर references वह altro अन्दर के रूप में हमें क्यारणाई इस टैप का एक लोगा चदर लेना बैशाह का पत्रा लेना जो भी समस्य है हो ले लीजyes तो इस टाप से यहाँ पर इसका एक बिल्कूल गोल यह टाइप SCLE और हमारा परल्कार के दciones कर देंगे हम। ठीक है तो हमारी दो होल तो यहां पर वेश्टेश होते हैं है अब डेख सकते हुई हमारी बिल्कुल मिड्ल पॉ Jackson मेरे प्ल किया इप अब अब आपको यह कनान है सीजर लेनी है और सीजर से जैसे मैं वी डिएो में दिखा रहा हूँ इस टैप से यहाँपर इसके अंदर आपको कटिंग करना धीक है तो आप इसके अंदर ज ricular रचार कटिंग कर सकते हो पांच कटिंग कर सकते हो ठीक है यहाँ-पर हम इसकी ऊसल्डिंग करना नहीं आता है अपको वीडियो-पनारा तो उस वीडियो को जरूर देखना तभी आपको समझ में आ जाए कि इस टाप से अच्छे से सोल्टिंग करते हैं ठीक है तो देख सब्सक्राइब यहां अच्छे से सोल्टिंग हो चुका है यहां पर गर सोल्टिंग अब यहां पर मैं इनको कनेक्ट करने के लिए आपर केबल टाइल का यूज कर रहा हूं अगर आपको केबल टाइल नहीं मिलती है तो आप किसी धागे का भी यूज कर सकते हो मतलब मोटा धाकर ले जिए और उसको बहुत तोड़ी लपेट दीजिए इसको ज्यादर बार ठीक अब यहां पर मैं 13000RPM की मोटर यूज करूँगा ताकि इसका प्रेशर काफी अच्छा तेज बने ठीक है और अगर आप लो आर्पिंग का यूज करोगे उससे प्रेशर कम बनेगा ठीक है तो यहां पर देख से बांध दिया मोटर को भी केबल टाइक की दूआगा और इसको मैं चला के दिखा देता हूं और आपको फ्रेंट्स ठीक है और काफी जल्दी भी बन गया प्रेंट्स देखतो तो कोई ज़्यादा मैंनत करने की जोड़त नहीं पड़ी हमें और देखतो तो हमारी मोटर है वो अच्छे तो पानी पेक रही है और काफी मोटी धार प मैं भी नहीं चाहता पानी को बेस्ट करूं लेकिन गोसार बोलता है कि लोंग वीडियो बनाईए टेस्टिंग की लेकिन अभी गरी में यसलिए मैंने ज्यादा टेस्ट करके नहीं दिखा आप समझ सकतो और फ्रेंट्स वाटर पंप हुमारा रियली में बर कर रहा है मैंने टेस्ट करके दिखाई गिया है याँ पर दो-तिन बार तो वीडियो कर अच्छे लगे तो फ्रेंट लाइक कर देना और चनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर देना बेला को दबाना मत बूलना जैसे मेरी हर एक नए वीडियो के नूटिटिशन आपको सब सब पहले मिल है झालियो करेंशै जाई पार घलना जैसे घएनला नहीं तो